जय हिंद साथियों, आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पर। साथियों, आज हम यूकेपीएससी का एक और प्रीवियस ईयर पेपर हल करेंगे। हालांकि ये जो पेपर है वो 2016 का है, क्योंकि उत्तराखंड पुलिस कांस्टेबल की भर्ती उसके बाद से नहीं आई थी, इसी बार इसका एग्ज़ाम होगा, आ, तो इसीलिए हम इसी को हल करेंगे। हालांकि जो इस बार का लेवल होगा वो थोड़ा सा इससे बढ़कर ही होगा, क्योंकि इस बार जो है आवेदन भी ज़्यादा हुए हैं और आप जानते हैं साल दर साल कंपटीशन बढ़ता है तो थोड़ा सा जो एग्ज़ाम का लेवल है वो बढ़ जाता है। फिर भी एक बार हम इस पेपर को देख लेंगे कि कैसा उस समय एग्ज़ाम आया था और इसके जो एक्स्ट्रा फैक्ट्स होंगे उनके बारे में भी जानेंगे। और बाकी और भी प्रीवियस ईयर जो है पेपर आपको चाहिए तो आपको हमारे प्लेलिस्ट सेक्शन में मिल जाएंगी। इसके लिए एक सेपरेट प्लेलिस्ट है UKPSC previous year question paper, साथ में उत्तराखंड क्लासेस, आप उनको जाकर जरूर देखें। चलिए शुरू करते हैं। तो विश्व समुद्र दिवस कब मनाया जाता है? पहला प्रश्न है, आठ जून को ये मनाया जाता है। हालांकि इसमें पहले से टिक लगे हुए हैं प्रश्न। आ, तो चलिए अगला प्रश्न, भारत और डैश डैश का स्वतंत्रता दिवस पंद्रह अगस्त है। तो दक्षिण कोरिया का भी स्वतंत्रता दिवस पंद्रह अगस्त है। भारत का पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस और जो दक्षिण कोरिया हुआ था वो जापान से आज़ाद हुआ था पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ पैंतालीस ईस्वी में। अगला प्रश्न है, द्रोणाचार्य पुरस्कार संबंधित है। तो ये खेल प्रशिक्षक से ये संबंधित है द्रोणाचार्य, अर्थात ये कोचेज को दिया जाता है। बाकी खेल के संबंध में बात करें तो खेल का जो सबसे बड़ा या सर्वोच्च पुरस्कार होता है वो होता है राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार, जिसका नाम अब बदलकर मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार कर दिया गया है। ये भी नाम चेंज दो हज़ार इक्कीस में ही किया गया है। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला हमारा प्रश्न है, अगर राशियों की बात करें तो जो राजीव गांधी या फिर मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार है उसमें 25 लाख रुपए इनाम मिलते हैं। साथ में जो द्रोणाचार्य पुरस्कार है उसमें 15 लाख का उसमें प्रावधान है। अगला प्रश्न है, लाला लाजपत राय किस पुस्तक के लेखक हैं? तो लाला लाजपत राय किस आ, पुस्तक के लेखक हैं? ये है अनहैप्पी इंडिया, इन्होंने ये पुस्तक लिखी है। अगला प्रश्न, मदन मोहन मालवीय को महामना की पदवी किसने दी? तो महामना की जो पदवी दी थी वो महात्मा गांधी ने दी थी मदन मोहन मालवीय को, और इन्होंने ही बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी को उन्नीस सौ सोलह ईस्वी में जो है प्रारंभ किया था। अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन राजनीतिज्ञ नहीं था? हेमवती नंदन बहुगुणा, सुंदरलाल बहुगुणा, आई के गुजराल या इनमें से कोई नहीं। तो सुंदरलाल बहुगुणा आ, क्या थे? ये राजनीतिज्ञ नहीं थे। ये क्या थे? ये एक पर्यावरणविद थे या फिर पर्यावरण प्रेमी थे।
और इनको जो बड़े लेवल पर चिपको आंदोलन का प्रणेता माना जाता है, चिपको आंदोलन जो कि गौरा देवी के आ, ने शुरू किया था, और लेकिन इसको बड़े लेवल पर पहुंचाने का जो कार्य किया था वो सुंदरलाल बहुगुणा ने किया था। अगर बात करें चिपको आंदोलन की तो वो 1970 ईस्वी के करीब ये स्टार्ट हुआ था चमोली ज़िले से। आ, तो ये इसके जो एक्स्ट्रा फैक्ट्स थे। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। बेरी बेरी रोग किसकी कमी से होता है? तो विटामिन बी की कमी से। अगला प्रश्न है हमारा, आ, बाकी विटामिन्स की बात हमने काफ़ी बार कर रखी है। प्राथमिक रंग कौन-कौन से हैं? तो यहाँ पर ऑप्शंस के हिसाब से कोई भी नहीं होगा। वैसे लाल, हरा और नीला क्या होता है? प्राथमिक रंग होते हैं। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। उत्तराखंड राज्य में राज्यसभा के लिए कितनी सीटें हैं? राज्यसभा के लिए उत्तराखंड में तीन सीटें हैं। अगर वहीं बात करें लोकसभा की तो उसके लिए पाँच सीटें हैं। अगला प्रश्न, उत्तराखंड राज्य की विधानसभा में अनुसूचित जाति के लिए कितनी सीटें हैं? तो तेरह सीटें क्या हैं? आरक्षित हैं अनुसूचित जाति के लिए। अगला प्रश्न, उत्तराखंड राज्य का पुष्प है तो ब्रह्मकमल क्या है? उत्तराखंड राज्य का पुष्प है। अगर कभी इनके साइंटिफिक नेम या फिर वैज्ञानिक नाम पूछ ले तो ब्रह्मकमल का होता है सोसुरिया अबबेलेटा, फिर बुरांस का होता है रोडोडेंड्रॉन अर्बोरियम, और जो कमल का है उसको हमने पिछले वीडियो में पढ़ा था नीलम्बियन न्यूसीफेरा। तो ये तीनों काफ़ी इंपॉर्टेंट है क्योंकि तीनों भारत और राज्य के कुछ न कुछ जो है फूल या फिर वृक्ष हैं। अगला प्रश्न, राज्य हाँ, उत्तराखंड राज्य की निम्न जनपदों में से किस जनपद की जनसंख्या सबसे अधिक है? तो हरिद्वार इसका सही उत्तर हो जाएगा। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। उत्तराखंड में राष्ट्रीय प्रौद्योगिकी संस्थान किस जनपद में स्थित है? पौड़ी गढ़वाल में ये स्थित है राष्ट्रीय प्रौद्योगिकी जो है संस्थान। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उत्तराखंड राज्य में भारतीय प्रबंधन संस्थान आईआईएम कहाँ पर स्थित है? तो ये है काशीपुर में स्थित है। ऑप्शन बी इसका सही उत्तर हो जाएगा। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है हमारा, चांदरपुर जो साम्राज्य था, चांदपुरगढ़ जो साम्राज्य था वो स्थापित हुआ था कहाँ पर? ये चमोली में स्थापित हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा, कटारमल का कटारमल मंदिर किस देवता से संबंधित है? तो कटारमल मंदिर सूर्य देवता से संबंधित है या सूर्य मंदिर यहाँ पर है, और ये कहाँ पर स्थित है? ये अल्मोड़ा में स्थित है। लगभग 2000 से अधिक मीटर इसकी हाइट है जो ये जगह है समुद्र तल से, और ये अल्मोड़ा में स्थित है।
अगला प्रश्न, निम्नलिखित में कौन स्वतंत्रता सेनानी है जिसका संबंध कुमाऊं से है? कालू मेहरा इसका सही उत्तर हो जाएगा। दोस्तों इसमें हम 50 प्रश्नों को देखेंगे तो इसके बाद काफ़ी अच्छे प्रश्न और भी आते रहेंगे, तो पूरा वीडियो जरूर देखें। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लग रही है तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं। निम्नलिखित में कौन, हाँ ये हो गया है कालू मेहरा। अगला प्रश्न, डैश डैश को उत्तराखंड का गोल्डन बॉय नाम से जाना जाता है। किसको जाना जाता है? जसपाल राणा को। अब ये जसपाल राणा थे कौन? तो ये उत्तराखंड के प्रतिष्ठित क्या थे? निशानेबाज थे। ऑप्शन ए इसका सही उत्तर हो जाएगा, जसपाल राणा। अगला प्रश्न, वह इंटरनेट एड्रेस जो रोजाना नहीं बदलता उसको कहते हैं स्टैटिक आईपी एड्रेस, ये रोजाना नहीं बदलता है। अगला प्रश्न, एच टी टी पी, यहाँ पर आप देख सकते हैं जो साइट, निम्न में से कौन प्रोटोकॉल है? तो इसका प्रोटोकॉल होता है H T T P. Next question हो जाएगा हमारा, ऋग्वेद की मूल रचना किस भाषा में हुई थी? तो ये संस्कृत भाषा में ये ऋग्वेद लिखा गया था, जो कि हिंदू धर्म का प्राचीन क्या है, एक ग्रंथ है, जिसमें वेदों में सारी चीज़ें जो हिंदू धर्म के बारे में लिखी गई है, शुरुआती चीज़ें ऋग्वेद में ही पाई जाती हैं। अगला प्रश्न, लक्षद्वीप समूह डैश डैश में स्थित है, तो ये अरब सागर में स्थित है। ऑप्शन डी इसका सही उत्तर हो जाएगा, अरब सागर। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। बैरोमीटर का प्रयोग किसके लिए होता है? तो ये होता है वायुमंडलीय दाब को मापने के लिए, यानी कि एटमॉस्फेरिक प्रेशर को इससे नापा जाता है। अगला प्रश्न, निम्न में से कौन सी अनुसूचित जनजाति उत्तराखंड में पाई जाती है? तो भोटिया, बुक्सा, जौनसारी, ये सारी जनजातियां क्या यहाँ पर पाई जाती है, तो उपरोक्त सभी इसका सही उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न, उत्तराखंड राज्य के गृह मंत्री हैं। तो उत्तराखंड राज्य के जो गृह मंत्री हैं, यहाँ पर आप ऑप्शंस देख सकते हैं। तो यहाँ पर आप ऑप्शंस देख सकते हैं, हरीश रावत गलत, प्रीतम सिंह गलत, तो प्रीतम सिंह पंवार ये भी गलत है। इस, इसका जो सही उत्तर हो जाएगा इनमें से कोई नहीं। और जो वैसे वर्तमान में गृह मंत्री है वो पुष्कर सिंह धामी है, जो कि मुख्यमंत्री भी है। अगला प्रश्न, भारतीय रिजर्व बैंक के वर्तमान गवर्नर कौन है? यहाँ पर जो गिवन ऑप्शंस हैं उनमें से कोई भी नहीं है। इनके जो वर्तमान में अभी हमारे गवर्नर है वो है शक्तिकांत दास, तो शक्तिकांत दास हो जाएगा। और इससे रिलेटेड एक प्रश्न काफ़ी बार पूछा जाता है कि एक रुपये पर किस किस हस्ताक्षर होते हैं, तो एक रुपये पर होते हैं वित्त सचिव के, बाकी और सभी जो भी नोट होंगे उन पर जो रिजर्व बैंक के गवर्नर होते हैं उन्हीं के वहाँ पर सिग्नेचर या हस्ताक्षर होते हैं।
सत्ताईसवां प्रश्न है, पृथ्वी अपने कक्ष में पश्चिम से डैश डैश की ओर घूमती है, तो पश्चिम से पूर्व की ओर ये घूमती है। राज्यसभा में अधिकतम सदस्य हो सकते हैं कितने? तो यहाँ पर गिवन ऑप्शन देख सकते हैं। पहले इसमें जो मूल संविधान था या पहले इसमें 245 अधिकतम संख्या थी, लेकिन वर्तमान में ये 250 है। अगला प्रश्न हो जाएगा हमारा, निम्नलिखित का मिलान कीजिए। हरिदत्त कापड़ी, अभिनव बिंद्रा, मधुमिता बिष्ट और हंसा मनराल शर्मा। तो ये चारों जो है ये खेल से संबंधित हैं और इनके पुरस्कारों के बारे में यहाँ पर हमको मिलान करना है। तो अभिनव बिंद्रा को क्या मिल रखा है? इनको राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार, हरिदत्त कापड़ी को अर्जुन पुरस्कार और जो मधुमतिया मधुमिता बिष्ट है उनको पद्मश्री, हंसा मनराल को द्रोणाचार्य पुरस्कार। तो इनके बारे में अगर हम थोड़ा सा जानने की कोशिश करें तो हरिदत्त कापड़ी जो है वो पिथौरागढ़ के थे, भंडारी गांव के, और ये जो संबंधित थे ये थे बास्केटबॉल से संबंधित थे, तो इसका ध्यान रखेंगे। अगला आता है हमारा अभिनव बिंद्रा, आ, इनको लगभग सभी जानते होंगे। ये 10 मीटर जो एयर पिस्टल राइफल निशानेबाज थे, जिन्होंने 2008 बीजिंग ओलंपिक में आ, जो है गोल्ड मेडल जीता था, भारत का पहला स्वर्ण पदक आ, जो इसमें 10 मीटर जो निशानेबाजी में। अगला है जो मधुमिता बिष्ट है वो संबंधित है बैडमिंटन से, तो ये बैडमिंटन से संबंधित है। हंसा मनराल जो है ये वेट लिफ्ट वेट लिफ्टिंग से संबंधित है और जो ये इन्होंने पुरस्कार जीता है ये द्रोणाचार्य पुरस्कार जीता है जो कि दिया जाता है कोचेज को। तो इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा? Option B. अगला प्रश्न है हमारा, पांडव नृत्य डैश डैश त्योहार के समय किया जाता है, तो दिवाली के समय ये किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से कौन सा म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट है? हुड़का म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट यहाँ पर हो जाएगा, बाकी सब डांसेस हैं। पब्लिक आर्ट इंस्टीट्यूट स्थित है नैनीताल हल्द्वानी में ये स्थित है। यहाँ पर ऑप्शंस सभी गलत है, तो नैनीताल हल्द्वानी इसका सही उत्तर हो जाएगा। जिम कार्बेट नेशनल पार्क संग्रहालय स्थित है कालाढूंगी में ये स्थित है। अगला प्रश्न, भारत के उपराष्ट्रपति को इनके द्वारा चुना जाता है, तो लोकसभा सदस्य, राज्यसभा सदस्य, संसद के दोनों सदनों के सदस्यों द्वारा इनको क्या किया जाता है, चुना जाता है। ऑप्शन सी हो जाएगा। अगला प्रश्न, पीटीआई का पूर्ण स्वरूप है प्रेस ट्रस्ट ऑफ इंडिया, इसका सही उत्तर हो जाएगा press trust of India. Next question, Uttarakhand का पुलिस मुख्यालय स्थित है हरिद्वार में ये स्थित है।
उत्तराखंड का माननीय उच्च न्यायालय स्थित है, नैनीताल में ये स्थित है। अगला प्रश्न, उत्तराखंड लोक सेवा आयोग के प्रथम अध्यक्ष थे, वो कौन थे? एन पी नवानी थे, जो कि सेवानिवृत्त थे, आईएएस। ये क्या थे? लोक सेवा आयोग के प्रथम अध्यक्ष थे। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। तो हमारा अगला प्रश्न है, उत्तराखंड राज्य निर्वाचन आयोग आयुक्त कौन है? उत्तराखंड राज्य निर्वाचन आयोग आयुक्त कौन है? यहाँ पर आप देख सकते हैं, तो इनमें से ये कोई भी नहीं है। इसका जो सही उत्तर हो जाएगा वो हो जाएगा चंद्रशेखर भट्ट। तो चंद्रशेखर भट्ट क्या है? निर्वाचन आयोग आयुक्त। अगला प्रश्न है हमारा, माननीय डैश डैश उत्तराखंड राज्य के द्वितीय राज्यपाल थे, तो सुदर्शन अग्रवाल क्या थे? द्वितीय राज्यपाल थे। कई बार द्वितीय भी यहाँ पर पूछा जाता है। निम्नलिखित में से यौगिक शब्द या फिर शब्दों का चयन कीजिए। सेनापति, अनुशासन, चतुराई, इनमें से सभी। इसका सही उत्तर हो जाएगा इनमें से सभी। यौगिक शब्द क्या होते हैं? दो जो शब्द होते हैं, दो शब्दों के मेल से बने हुए शब्द, जिनका जो पहले के मूल शब्द होते हैं उनका भी कोई न कोई अर्थ होता है। अगला प्रश्न, दो भिन्न स्रोतों से आए शब्दों के मेल से बने नए शब्दों को क्या कहते हैं? तो संकर शब्द इनको कहा जाता है। आकाश का पर्यायवाची शब्द है। आकाश का क्या है? नभ और शून्य, ये दोनों क्या है? आकाश के पर्यायवाची हैं। ललना, कांता, अंगना और कामिनी किसके पर्यायवाची हैं? तो ये स्त्री के पर्यायवाची हैं, कई बार पूछा जाता है। कुटिल शब्द का विलोमार्थी शब्द है, तो सरल कुटिल का क्या हो जाएगा? विलोमार्थी शब्द। ग्राह्य शब्द का विलोमार्थी शब्द है, बी और सी इसका सही उत्तर हो जाएगा। क्या क्या? ग्राह्य मतलब त्याज्य या फिर अग्राह्य, ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला हमारा प्रश्न है, शब्द देनदार और लेनदार में कृत प्रत्यय का चयन कीजिए। तो इसमें दार क्या है? प्रत्यय है। प्रत्यय क्या होते हैं? जो शब्द के अंत में लगकर उसका अर्थ बदल देते हैं या किसी नए अर्थ को जन्म देते हैं। बादब बाकायदा शब्दों में आगत उपसर्ग क्या है? तो इसमें बा है, उपसर्ग शब्द के पहले लगते हैं तो उनको उपसर्ग कहा जाता है। इससे संबंधित प्रश्न भी काफ़ी बार पूछे जाते हैं। इस वीडियो में हम 50 प्रश्नों को देखेंगे, बाकी के जो 50 क्वेश्चंस होंगे वो नेक्स्ट वीडियो अपलोड की जाएगी। शुद्ध शब्द का चयन कीजिए। तो प्रशासन यहाँ पर आप देख सकते हैं, प्रशासन को किस प्रकार से लिखते हैं? प्रशासन इस प्रकार से ये लिखा जाता है।
अगला प्रश्न, बहुब्रीहि समास के उदाहरण का चयन कीजिए। दशानन, गजानन, नीलकंठ। इसका जो सही उत्तर हो जाएगा वो हो जाएगा, तो इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा, इनमें से सभी, क्योंकि दशानन भी क्या है, बहुव्रीहि समास है, गजानन भी और नीलकंठ भी। तो इसका ऑप्शन डी सही उत्तर हो जाएगा। बाकी पचास प्रश्न कुछ इस प्रकार से थे। ऐसे ही वीडियोस लगातार आती रहेंगी, तो जुड़े रहें यूकेपीएससी के प्रीवियस ईयर पेपर के लिए, जीके वीडियोस के लिए और भी जो ऑनलाइन क्लासेस के लिए, तो जुड़े रहें। जॉब अपडेट साथ में दी जाती है। धन्यवाद।